इसमें हल करेंगे हम कार्यपत्रक 86, 87, 88, 89, 90 और आकलन 9 का हल। आइए शुरू करें। इससे पहले आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब वाला लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले हल आपको मिलते रहें। पहला प्रश्न है इसमें, एक विद्यालय में एक हज़ार आठ सौ पिचहत्तर छात्र, एक हज़ार सात सौ बाईस छात्राएं हैं, तो कुल कितने विद्यार्थी होंगे? एक हज़ार आठ सौ पिचहत्तर में हम जोड़ लेंगे एक हज़ार सात सौ बाईस, सात नौ पाँच, तो हम एक हज़ार आठ सौ पिचहत्तर प्लस एक हज़ार सात सौ बाईस बराबर तीन हज़ार पाँच सौ सत्तानवे विद्यार्थी कुल हैं यहाँ। दूसरा है, एक फैक्ट्री में सोमवार को दो हज़ार तीन सौ पिचहत्तर शर्ट, मंगलवार को तीन हज़ार आठ सौ पैंसठ शर्ट बनाई, दोनों मिलकर कुल कितनी शर्ट बनाई? तो दो हज़ार तीन सौ पिचहत्तर में हम जोड़ लेंगे तीन हज़ार आठ सौ पैंसठ, तो कुल शर्ट आ गई यहाँ जीरो सात छः तेरह और एक चौदह के चार हासिल का एक, आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, हासिल का एक, तीन और तीन छः, छः हज़ार दो सौ चालीस शर्ट बनाई। रुखसाना एक हज़ार रुपये लेकर बाजार गई, उसने चार सौ पैंसठ का सामान खरीदा। बताइए रुखसाना के पास कितने रुपए बचे? एक हज़ार में से उसने खर्च कर दिए चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ बाकी निकाल देंगे हम यहाँ, तो यहाँ बच जाएगा पाँच सौ पैंतीस रुपये शेष बचे इसके पास। एक पुस्तकालय में इतिहास की दो हज़ार तीन सौ अट्ठावन किताबें, गणित की एक हज़ार दो सौ चौंतीस और विज्ञान की एक हज़ार तीन सौ चालीस किताबें हैं। पुस्तकालय में तीनों विषय की कुल किताबें दो हज़ार तीन सौ अट्ठावन में जोड़ेंगे एक हज़ार दो सौ चौंतीस और एक हज़ार तीन सौ चालीस, तीनों की जोड़ कर लेंगे। चार बारह के दो हासिल का एक, चार तीन सात और पाँच बारह और एक तेरह के तीन हासिल का एक, एक और तीन चार, दो छः और तीन नौ, एक दो दो चार, चार हजार नौ सौ बत्तीस किताबें कुल हैं।
एक किसान के पास एक हज़ार सात सौ नवासी किलोग्राम गेहूँ था, उसमें से उसने 845 किलोग्राम गेहूँ बेच दिया। तो बताइए किसान के पास कितना गेहूँ बचा? एक हज़ार सात सौ नवासी किलो कुल था, उसमें से बेचा इसने 845, तो बाकी निकालेंगे। नौ में से पाँच गए चार, आठ में से चार गए चार और सत्रह में से आठ गए नौ। नौ सौ चौवालीस किलोग्राम गेहूँ शेष हैं इसके पास। वर्ष 2022 में विराट ने एक हज़ार छः सौ चौंतीस रन, रोहित ने एक हज़ार पाँच सौ उनसत्तर रन, जडेजा ने एक हज़ार तियालीस रन बनाई। तो तीनों ने मिलकर 2022 में कितने रन बनाए? तो विराट का हो गया एक हज़ार छः सौ चौंतीस प्लस रोहित का है एक हज़ार पाँच सौ उनसत्तर प्लस जडेजा का है एक हज़ार तैंतालीस। तीनों को हम जोड़ेंगे तो जोड़ होगी इनकी नौ और तीन बारह, बारह और चार होंगे सोलह, सोलह के छः हासिल का एक, चार एक पाँच, पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह के चार हासिल का एक, एक और पाँच छः और छः बारह के दो हासिल का एक, एक एक दो तीन दो चार, चार हज़ार दो सौ छियालीस रन कुल बनाए इसने। सातवां प्रश्न होगा, एक अस्पताल में एक सप्ताह में चार हज़ार छः सौ अठहत्तर मरीज भर्ती हुए और दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस मरीजों को छुट्टी दे दी गई, तो बताइए कि कितने मरीज अभी अस्पताल में हैं? तो कुल भर्ती हुए हैं चार हज़ार छः सौ अठहत्तर, छुट्टी हो गई मरीजों की दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस मरीजों की। तो कुल कितने बचे हैं? चार हज़ार छः सौ अठहत्तर में से हम दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस बाकी निकालते हैं। आठ में से पाँच गए तीन, सात में से चार गया तीन, छः में से तीन गए तीन और चार में से दो गए दो। दो हज़ार तीन सौ तैंतीस मरीज कुल शेष बचे हैं अस्पताल में। प्रश्न नंबर आठ, एक विद्यालय में चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ विद्यार्थी है। यदि दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस विद्यार्थी क्रिकेट में और एक हज़ार दो सौ चौंतीस विद्यार्थी कबड्डी में भाग लेते हैं तो बताइए कितने विद्यार्थी दोनों खेलों में भाग लेते हैं?
तो इसमें से चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ कुल विद्यार्थी है। क्रिकेट में दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस, कबड्डी में एक हज़ार दो सौ चौंतीस विद्यार्थी भाग ले रहे हैं, दोनों खेलों में होंगे। दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस प्लस एक हज़ार दो सौ चौंतीस, दोनों को जोड़ लेंगे, पाँच चार नौ, चार तीन सात, दो और तीन पाँच, दो और एक तीन, तीन हज़ार पाँच सौ उन्यासी विद्यार्थी कुल भाग लेंगे। ये था कार्यपत्रक छियासी। आकलन नौ, एक अंक की सबसे बड़ी संख्या और चार अंक की सबसे छोटी संख्या का योगफल होता है। एक अंक की सबसे बड़ी होगी नौ और चार अंक की सबसे बड़ी होगी एक हज़ार, एक हज़ार में नौ जोड़ेंगे एक हज़ार नौ, ये राइट है। दो संख्याओं का योगफल एक हज़ार सात सौ तीन है। यदि एक संख्या एक हज़ार पाँच सौ तीन है तो दूसरी संख्या, दूसरी संख्या होगी दो सौ, इसमें हम दो सौ जोड़ेंगे एक हज़ार सात सौ तीन आ जाएगा। तीसरा है, गीता के पास पाँच हज़ार रुपये है, वह तीन हज़ार सात सौ बारह रुपये का किराना का सामान एवं इक्यासी रुपये की सब्जी खरीद लेती है, तो उसके पास कितने बचे? तो तीन हज़ार सात सौ बारह में हम जोड़ेंगे पहले इक्यासी, तो कुल खर्च हुआ तीन हज़ार सात सौ तिरानवे। अब ये कह रहे हैं कितने कुल शेष बचे, तो इसमें से हम पाँच हज़ार में से बाकी निकालेंगे तीन हज़ार सात सौ तिरानवे। यहाँ उधार लिया दस हो गए, दस में से तीन गए सात, नौ में से नौ गया जीरो, नौ में से सात गए दो, और चार में से तीन गया एक, एक हज़ार दो सौ सात रुपये ये राइट हैं, शेष बचे। तीन सौ बारह, सात सौ इकतीस और आठ हज़ार तीन, तीनों को जोड़ेंगे हम, तीन एक चार और दो छः, तीन और एक चार, सात और तीन दस के जीरो, हासिल का एक, आठ और एक नौ, नौ हज़ार छियालीस रुपये कुल शेष बचे। पांचवा प्रश्न है, खंड के का खंड खे से मिलान करें। एक हज़ार सात सौ तेरह में हम पाँच सौ नवासी जोड़ेंगे, कितना होगा? नौ और तीन बारह के दो, हासिल का एक, आठ एक नौ और एक दस के जीरो, हासिल का एक, सात पाँच बारह और एक तेरह के तीन, हासिल का एक, दो हज़ार तीन सौ दो, इसको मिलाना है इससे। इसी प्रकार नौ सौ सत्तासी में हम जोड़ेंगे छः हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस और इकतीस, तो इनका जोड़ होगा आठ एक नौ, नौ और सात सोलह की छः हासिल का एक, तीन एक चार पाँच छः, छः और आठ चौदह के चार हासिल का एक, पाँच एक छः, छः और नौ पंद्रह के पाँच हासिल का एक, छः एक सात, सात हज़ार पाँच सौ छियालीस। इसका मिलान करेंगे हम यहाँ। पाँच हज़ार में से तीन सौ उन्नीस गए तो बचेंगे यहाँ चार हज़ार छः सौ इक्यासी। इसको जोड़ेंगे इससे। सात हज़ार आठ सौ तिहत्तर में नौ सौ निन्यानवे बाकी जाएंगे तो बचेगा ये छः हज़ार आठ सौ चौहत्तर। अगला है सत्य असत्य लिखें। किसी संख्या में शून्य घटाने पर वही संख्या प्राप्त होगी, सत्य बात है। किसी संख्या में एक जोड़ने पर वही संख्या प्राप्त होगी, असत्य। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या में तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या घटाने पर शेषफल सौ प्राप्त होगा। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या होगी नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में से तीन अंकों की सबसे छोटी घटाने पर नौ हज़ार आता है, सौ नहीं आता है, असत्य। इनकी जोड़ देखिए, इनके बराबर है क्या, जोड़ कर देखना पड़ेगा कि ये तीनों संख्याएं बराबर है नौ हज़ार दो या नौ हज़ार दो, आठ सौ छः, आठ सौ छः, सात छः सौ बत्तीस, सात छः सौ बत्तीस, तो बराबर है सत्य। ये दोनों बराबर है क्या, पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस में पाँच हज़ार नौ सौ छः सौ नब्बे बाकी निकालने हैं, पाँच हज़ार छः सौ नब्बे में पाँच हज़ार बत्तीस बाकी निकालने हैं। तो हम निकाल के देखेंगे पहले। इसमें बचेगा दो, तेरह में से नौ गए पाँच, तेरह में से नौ गए चार, और फिर यहाँ बच गया सात में से छः गया एक, जीरो, एक सौ बयालीस। यहाँ बच रहा देखिए दस में से दो गए, तो ये दोनों बराबर नहीं है, असत्य है। यथा आकलन नौ। कार्यपत्रक सत्यासी। नीचे संख्या रेखा पर गुणन संक्रिया को निरूपित किया गया है, इसको समझते हुए अन्य हल करें और खाली स्थान की पूर्ति करें। जैसे दो दो कदम इसमें बढ़ रहा है, दो चार छः आठ दस, तो ये है दो दो कदम चार बार चलें, चार बार चल गया ये। इसके बाद नीचे दे रखा है तीन तीन कदम तीन बार चला तो तीन को तीन से गुणा किया नौ। इसी प्रकार नीचे ये चार चार कदम कितनी बार चला, चार चार कदम चला तीन बार, ये हो गए बारह, बारह पे आ गया, चार को तीन से गुणा किया तो भी बारह। इसी प्रकार तीन तीन कदम ये पांच बार चलेगा, एक दो तीन चार और पाँच, तो यहाँ जाएगा तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन बराबर पंद्रह, तीन को पाँच से गुणा किया तो भी पंद्रह। यह है दो दो कदम चल रहा है, देखिए दो दो कदम सात बार, तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, तो यहाँ दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो सात बार, कुल हो जाएंगे चौदह। दो को सात से गुणा किया तो भी चौदह। ये था कार्यपत्रक सत्यासी। कार्यपत्रक अट्ठासी। नीचे ग्रिड पेपर पर पंद्रह इंटू तेरह की गुणन संक्रिया को दर्शाया गया है, समझते हुए प्रश्न को हल करें। तो यहाँ दस का गुणा दस बार और दस का फिर तीन बार, दस का गुणा पाँच बार या पाँच का गुणा तीन बार, ये हो गए पंद्रह, ये हो गए तेरह, पंद्रह इंटू तेरह पंद्रह, दस प्लस पाँच या दस प्लस तीन। इसी प्रकार इसको दर्शाएंगे हम। अठारह को गुणा करना है बारह से, तो यहाँ दस प्लस आठ अठारह, दस प्लस दो बारह। फिर हम दस को हम आठ से जोड़ेंगे और दस से गुणा करेंगे। यहाँ दस को हम जोड़ेंगे दो से और दस को हम यहाँ भी आठ से जोड़ेंगे और गुणा करेंगे यहाँ दो से। इसी प्रकार दस को आठ से जोड़ के दस से गुणा किया तो यहाँ आ जाएगा दस इंटू दस प्लस पाँच यहाँ हमने दस को आठ से जोड़ा, दस को दो से जोड़ा, दस प्लस आठ इंटू दस, दस प्लस आठ इंटू दो, तो दस को दस से गुणा किया सौ, आठ को दस से गुणा किया अस्सी, फिर दस को दो से गुणा किया बीस, आठ को दो से गुणा किया यहाँ जाएगा सोलह। इन सबको जोड़ा हमने तो यहाँ आ गया दो सौ सोलह। इसी प्रकार अगला है तिरसठ को बारह से गुणा यहाँ समझा रखा है, उनसत्तर को पंद्रह से गुणा करना है। उनसत्तर में है साठ और नौ, पंद्रह में है दस और पाँच। साठ को हमने दस से गुणा किया छः सौ और साठ को पाँच से गुणा किया तीन सौ। नौ को हमने दस से गुणा किया नब्बे, नौ को पाँच से गुणा किया पैंतालीस, सबकी जोड़ की यहाँ एक हज़ार पैंतीस। इसी प्रकार दो सौ पैंतालीस को गुणा करना है तेईस से, तो दो सौ को पहले बीस से करेंगे, दो सौ इंटू बीस बराबर चार हज़ार और दो सौ इंटू तीन छः सौ। फिर चालीस को बीस से करेंगे, चालीस इंटू बीस बराबर अस्सी, आठ सौ और चालीस इंटू तीन बराबर एक सौ बीस। इसी प्रकार बीस को पाँच से करेंगे, बीस इंटू पाँच बराबर सौ और पाँच को करेंगे हम तीन से, पाँच इंटू तीन बराबर पंद्रह। तो जोड़ होगी यहाँ दो सौ पैंतालीस इंटू तेईस बराबर होगा यहाँ चार हज़ार प्लस छः सौ प्लस आठ सौ प्लस एक सौ बीस प्लस सौ प्लस पंद्रह। तो ये हो गए आठ छः चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह सौ पंद्रह और चार हज़ार, तो यहाँ हो गए पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह कुल। तीन सौ को चौबीस से कैसे करेंगे, पहले तीन सौ को करेंगे बीस से, तीन सौ इंटू बीस बराबर छः हज़ार, तीन सौ इंटू चार बराबर बारह सौ। चालीस को बीस से करेंगे आठ सौ, चालीस को चार से करेंगे एक सौ साठ, जीरो को करेंगे हम बीस से जीरो, जीरो को करेंगे हम चार से जीरो। तो हमने जोड़ा है यहाँ छः हज़ार प्लस एक हज़ार दो सौ प्लस आठ सौ प्लस एक सौ साठ, इन सब की जोड़ होगी यहाँ सात हज़ार दो सौ और आठ हज़ार, आठ हज़ार एक सौ साठ। यह था कार्यपत्रक 88। कार्यपत्रक 89, पैंतीस को चार से गुणा करना है, पाँच को चार से गुणा करेंगे बीस, हासिल के दो, चार तरी बारह और दो चौदह। इसी प्रकार अड़तालीस को छः से गुणा किया, आठ छः अड़तालीस के आठ, हासिल के चार, छः चौका चौबीस और चार अट्ठाईस। तिरपन को गुणा करेंगे हम पाँच से, पाँच तरी पंद्रह की पाँच, हासिल करती एक, पचास पच्चीस और एक छब्बीस। सैंतीस को तेईस से गुणा किया तो यहाँ इस प्रकार दर्शाया गया है। सैंतीस को पहले तीन से किया, सैंतीस को बीस से किया। इसी प्रकार यहाँ करेंगे हम छियालीस को पच्चीस से, छियालीस को पच्चीस में, छियालीस को पाँच से, छः पंजा में तीस की जीरो, हासिल का एक, पाँच चौक बीस और एक इक्कीस, या छियालीस को पाँच से गुणा करें तो भी दो सौ दस, छः दो बारह, चार दूनी आठ एक नौ, बानवे। जोड़ करेंगे इनकी वापस जीरो तीन नौ दो ग्यारह, एक हज़ार एक सौ तीस। छियालीस को पच्चीस से गुणा किया, छः मंजा में तीस, हासिल के तीन, पाँच चौक बीस और तीन तेईस, छः दो बारह, चार दूनी आठ और एक नौ, जीरो पाँच, ग्यारह सौ पचास। अगले हैं नीचे भी गुणा, एक सौ बावन को आठ से गुणा करना है। एक सौ बावन इंटू आठ, आठ दूनी सोलह, असल का एक, आठों पंजो चालीस, चालीस और एक इकतालीस, हासिल के चार, आठ एक आठ चार बारह, बारह सौ सोलह। दो सौ सत्तर को गुणा करेंगे हम नौ से, नौ को जीरो से किया जीरो, नौ सात तिरसठ के तीन हासिल के छः, नौ दो अट्ठारह और छः चौबीस, चौबीस सौ तीस। चार सौ पैंसठ को गुणा करेंगे हम आठ से, आठ पंजो चालीस के जीरो हासिल के चार, आठ छः अड़चास और चार बावन के दो हासिल के पाँच, आठ चौक बत्तीस और पाँच सैंतीस, तीन हज़ार सात सौ बीस। इसी प्रकार नीचे हैं बड़े गुणे, पाँच सौ बावन को गुणा करेंगे हम अट्ठाईस से, आठ को दो से किया सोलह हासिल का एक, आठ पंजो चालीस और एक इकतालीस का एक हासिल का चार, आठ पंजो चालीस और चार चौवालीस, दो दूनी चार, पाँच दूनी दस हासिल का एक, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, जोड़ की छः, चार एक पाँच, चार पाँच एक, पंद्रह हज़ार चार सौ पैंसठ छप्पन। छः सौ सत्तर को गुना करना है छियालीस से, जीरो छः सात बयालीस का दो हासिल के चार, छतरंग छत्तीस और चार चालीस, चार को जीरो से किया जीरो, सात चौक अट्ठाईस के आठ हासिल के दो, छः चौका चौबीस और दो छब्बीस, जोड़ की इनकी जीरो दो आठ जीरो तीन, तीस हज़ार आठ सौ बीस। तीन सौ अट्ठारह को गुणा किया हमने उनसत्तर से, आठ को नौ से किया नब्बे आठ, बहत्तर के दो हासिल के सात, नौ एकम नौ और सात, सोलह के छः हासिल का एक, नौ तरी सत्ताईस और एक अट्ठाईस, आठ छः अड़तालीस के आठ हासिल के चार, छः कम छः और चार दस हासिल के एक, छः तरी अट्ठारह और एक उन्नीस, जोड़ की दो, आठ छः चौदह के चार हासिल का एक, आठ एक नौ, नौ दो ग्यारह का एक हासिल का एक, इक्कीस हज़ार नौ सौ बयालीस। ये था कार्यपत्रक नेवासी का हल। कार्यपत्रक नब्बे, निम्नलिखित समस्याओं को बंटन विधि की मदद से हल करें। शीला ने एक कार्यक्रम में अपनी पच्चीस सहेलियों को दो सौ पिचहत्तर पिचहत्तर रुपये इकट्ठे किए, तो बताइए शीला को कुल कितने रुपए इकट्ठे हुए? तो हुए हैं यहाँ एक सहेली से किए दो सौ पिचहत्तर, तो पच्चीस सहेलियों से गुणा हो जाएगा यहाँ पच्चीस पंजो एक सौ पच्चीस के पाँच, असल के बारह, पच्चीस सात एक सौ पिचहत्तर और बारह एक सौ सत्तासी के सात, हासिल के अठारह, पच्चीस दूनी पचास, अठारह अड़सठ, छः हज़ार आठ सौ पिचहत्तर रुपये इकट्ठे किए। गंगा ने पैंतीस पैंतीस मूली के हिसाब से अठारह क्यारियाँ बनाई, कुल कितनी क्यारियाँ हैं? तो हम पैंतीस को गुणा कर लेंगे यहाँ अट्ठारह से, पैंतीस इंटू अट्ठारह, आठ पंजो चालीस, चार, आठ तरी चौबीस और चार अट्ठाईस, पैंतीस, छः सौ तीस, छः सौ तीस क्यारियाँ। एक बगीचे में एक पंक्ति में पैंसठ पेड़ हैं, अट्ठाईस पंक्तियों में पैंसठ को गुणा करेंगे अट्ठाईस से, पैंसठ इंटू अट्ठाईस, आठ पंजो चालीस, आठ छः अड़तालीस, बावन, दस, छः दो बारह और एक तेरह, जीरो दो आठ, एक हज़ार आठ सौ बीस पंक्तियाँ। अगला है, जमीला के अमरूद के बगीचे में पौधों की बारह कतारें हैं, प्रत्येक में अठारह पौधे हैं, तो कुल कितनी होगी? बारह को अठारह से गुणा किया, आठ दूनी सोलह का छः, असल का एक, आठ एकम आठ एक नौ, बारह, छः, नौ दो ग्यारह, कुल होंगे दो सौ सोलह पौधे। रानू मुर्गियाँ पालती हैं, इसी महीने अंडे पिछले महीने की तुलना में चार गुना ज़्यादा प्राप्त हुए हैं। पिछले महीने एक सौ बीस अंडे थे, तो इस महीने एक सौ बीस को गुणा कर लेंगे हम चार से, बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी अंडे।
शांताबाई ने अपने परिवार में छः लोगों के साथ भीलवाड़ा से राजसमंद बस से जा रही है। यदि एक व्यक्ति का किराया 110 है तो छः का कितना होगा? 110 को छः से गुणा कर लेंगे, छः सौ साठ रुपये। हरियाली अमावस्या पर मेलू मेले में नानू और जया ने दुकान लगाई। जया की दुकान का सामान लोगों को ज़्यादा पसंद आया और उसने नानू से दुगना सामान बेचा। जया ने कुल आठ सौ रुपये का सामान बेचा तो नानू ने कितने रुपए का बेचा? तो इसमें जया की दुकान का सामान लोगों को ज़्यादा पसंद आया, उसने नानू से दुगना सामान बेचा। तो जया ने आठ सौ रुपये का सामान बेचा तो नानू आठ सौ में हम भाग दे देंगे दो का, तो नानू ने बेचा चार सौ रुपये का। ये था कार्यपत्रक छियासी, सत्यासी, अट्ठासी, नवासी, नब्बे का हल। और भी कार्यपत्रक के हल देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ हमने सभी कार्यपत्रक के हल डाल रखे हैं। धन्यवाद।